21.2 बहुराश्ट्रिय कंपनिया बच्चो जब हम वैश्वी करण के बात करते हैं तो बहुराश्ट्रिय कंपनियों के बारे में जान लेना भी जरूरी होता है आप अपनी रोजमर्रा के जिंदगी में बहुत सारे एलेक्टरोनिक उपकरण का प्रयोग करते होंगे आप टीवी, फ्रीज, वाशिंग मशीन, एसी और हाँ मोबाइल का प्रयोग तो आप जरूर करते होंगे तो इन में से कई ऐसे उपकरण बनते तो हमारे देश में हैं लेकिन इसके बहुत सारे स्पेर पार्ट्स हम दूसरे देशों से आयात करते हैं ठीक उसी तरह आप सडकों पे बहुत सारी गाड़ियों को देखते होंगे इन में से कई गाड़िया तो विदेशों की बनी होती है लेकिन कई गाड़िया भारत में ही बनती है फिर भी उनके बहुत से स्पेर पार्ट्स हम विदेशों से मगवाते हैं यानि आयात करते हैं हमारे देश की सुरक्षा व्यवस्था में लगे बहुत से युद्धक विमान इनके भी बहुत से उपकरण हम विदेशों से आयात करते हैं बच्चों ओनलाइन शॉपिंग के बारे में भी आपने सुना होगा और आप ओनलाइन शॉपिंग करते भी Amazon, Flipkart जैसे कई ओनलाइन शॉपिंग के एप डाउनलोड किये होंगे। उसी तरह फूट सर्विस देने वाली कंपनियां जैसे जो मैटो, स्वीगी इनके बारे में भी आप जानते होंगे। इसलिए ये कमपनिया मल्टिनेशनल यानि की बहुरास्ट्रे कमपनिया कहलाती हैं। जाया बहुरास्ट्रे कमपनिया उन देशों में अपनी इकाईया लगाने को प्रात्मिक्ता देती हैं। जहां उन्हें कच्चा माल आसानी से उपलब्ध हो जाता है, तथा सस्तिदरों पर प्रसिक्षित वा आप्रसिक्षित श्रमिक उपलब्ध हो जाते हैं। अपनी इकाईया लगाने के पूर्व ये कमपनिया सरकारी नीतियों पर भी नजर रखती हैं। जिन देशों के सरकारी नीतिया लचिली होती हैं, तथा करों के दर्ख कम होती हैं, वहाँ इकाईया लगाने इन कमपनियों द्वारा प्रात्मिक्ता दी जाती हैं। अपने उत्पादों के गुडवत्ता और छवी को लेकर उनमें एक सजकता दिखाई देती हैं। कई बहुराश्ट्री कमपनियों स्थानी कमपनियों को अधिग्रहित कर उत्पादन गतिविधियों का प्रसार करती हैं। कुछानी शेत्रों में बहुराश्ट्री कमपनियां छोटे-छोटे उत्पादों की मदद भी लेती हैं। जैसे कपड़े, जूते, खेल समागरी तथा खिलों ने आधिके उत्पादन का काम छोटे उत्पादकों को दे दिया जाता हैं। तथा निर्मित वस्तुएं उनसे खरीद कर अपने ब्रांड से बाजार में बेज दिया जाता हैं। बहुराश्ट्री कमपनियों द्वारा कभी-कभी स्थानी कमपनी के संयुक्त उपक्रम भी चलाया जाते हैं। जैसे 1995 में अमेरिकी कमपनी फोर्ड मोटर के द्वारा भारती कमपनी महिंद्रा के साथ संयुक्त उपक्रम चला कर कारों का उत्पादन करने लगी हैं। ये कारे ना केवल भारत में बिखती हैं बलकि दूसरे देशों में भी इनका निर्यात किया जाता है।